Shilpa Shetty की ज़िंदगी में खुशियों की आहट आई ही थी कि एक बार फिर उन्हें किसी की नज़र लग गई। दो दिन पहले ही शिल्पा की आने वाली फ़िल्म निकम्मा का ट्रेलर रिलीज़ हुआ था। इस फ़िल्म के साथ शिल्पा बड़े पर्दे पर चौदह साल बाद वापसी कर रही हैं। शिल्पा इसकी खुशियों में डूबी ही थी कि उनके पति राज कुंद्रा के गले में ईडी ने फंदा डाल दिया। पॉर्न रैकेट मामले में ईडी ने कुंद्रा के खिलाफ money laundering का केस दर्ज किया है। उनके खिलाफ फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के तहत ये मामला दर्ज किया गया है। सूत्रों के मुताबिक राज कुंद्रा और उनकी कंपनी वियान से जुड़े सभी बैंक अकाउंट में पॉर्न मूवी से कमाई के हाई वॉल्यूम ट्रांजैक्शन मिले हैं। ये पैसे तेरह बैंक अकाउंट्स के ज़रिए ट्रांसफ़र किए जाते थे। इसके बाद इन पैसों को कुछ शेल कंपनीज़ में घुमाया जाता था और आखिर में ये पैसे राज कुंद्रा के अकाउंट में आ जाते थे। ईडी को जाँच में पता चला है कि फरवरी 2019 में राज कुंद्रा ने आर्म्स प्राइम मीडिया लिमिटेड नाम से एक कंपनी बनाई थी और हॉट शॉट्स नाम का एक ऐप भी डेवलप किया था। इस हॉट शॉट ऐप को राज कुंद्रा ने ब्रिटेन की कैनरिंग नाम की कंपनी को पच्चीस हज़ार डॉलर में बेच दिया था। इस कंपनी के सीईओ प्रदीप बख्शी असल में राज कुंद्रा के जीजा हैं, लेकिन इस हॉटशॉट ऐप्स के मेंटेनेंस के लिए कैनरिन कंपनी से राज कुंद्रा की कंपनी वियान ने टाई अप किया था। लिहाजा इसी मेंटेनेंस के लिए लाखों रुपए का ट्रांजैक्शन बिहान कंपनीज़ के तेरह बैंक अकाउंट्स में होते थे। ईडी इसे मनी लॉन्ड्रिंग मान रही है। हॉटशॉट्स पॉर्न मूवी का एक प्लेटफॉर्म था। इसके ज़रिए भारत में पॉर्न मूवीज़ को बनाकर इस ऐप पर अपलोड किया जाता था। दर्शकों को इसके सब्सक्रिप्शन बेचे जाते थे। सब्सक्राइबर के ज़रिए होने वाली कमाई को मेंटेनेंस के नाम पर ट्रांजैक्शन राज कुंद्रा की कंपनी विहान में किए जाते थे। इस तरह पॉर्न मूवी से कमाई का पैसा यूके से घूमते हुए मेंटेनेंस के नाम पर राज कुंद्रा की कंपनी के अकाउंट में आ जाता था। मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच ने इस मामले में राज कुंद्रा को पिछले साल 20 जुलाई को गिरफ़्तार किया था। फ़िलहाल वो अभी जमानत पर बाहर चल रहे हैं, लेकिन नया केस दर्ज होते ही राज कुंद्रा की मुश्किलें एक बार फिर बढ़ने लगी हैं और अब उन पर गिरफ्तारी की तलवार फिर से लटकने लगी है। पिछले साल राज कुंद्रा की गिरफ्तारी तब हुई थी जब शिल्पा शेट्टी की फ़िल्म हंगामा टू ओटीटी पर रिलीज होने वाली थी और आज जब शिल्पा की फ़िल्म निकम्मा सिनेमा हॉल में लगने वाली है तो एक बार फिर उनके पति पर मुसीबत टूट पड़ी है। फिलहाल इस पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।